आज हम बनाने जा रहे हैं हनी चिली पोटेटो बिल्कुल रस्टोरेंट स्टाइल है अगर आप एक बार इस तरीके से बना लेंगे न तो कभी आपको रस्टोरेंट से लाने की जरूरत ही नहीं पड़ेंगे बिल्कुल क्रिस्पी क्रंची करारा हनी चिली पोटेटो आज हम और यह सभी को खास करके बच्चों को तो यह बहुत पसंद आता है जो चलिए इसको बनाते हैं तो हेलो फ्रेंड नमस्कार मैं हूँ स्वाती स्वाती सोनी रस्वे में स्वागत है आपका तो इसके लिए देखे यह हमने चार से पांच आलू हमने ले लिया है और इन आलू को τα ड़िया है जैसे हम लोग फ्रेंच फ्रैस के लिए आलू काचते है ऊसी तरह से हमी काट लिया है काटेinfect काट द्हों के अच्छे से इसका पानी हमने निकाल लिया है और यह देखिए अब अब इसमें दो चमच मैदा और दो आप लोग आरा रोट भी ना हो तो चावल का आटा भी आप लोग डाल सकते हैं इन सभी को हमने लिए अच्छे से जो सभी आलू पर पूरा मैदा और कॉटे डालू हो जाए और इसमें एक से दो चम्मचम पानी डाल दिया हैं अगर आप बिल्कुल ड्राय हो तभी पानी डाल तो यह देखे अब आप तो या तो उसको उसी स्टेच पे भी उसे डीफ्राय कर सकते हैं या ज्यादा क्रिश्पी और क्रंची बनाने के लिए आपको यह प्रोसेस करना होगा इसके लिए हमने आधा कब मैदा आधा कब कॉण फ्लार का हमें यूज किया है और आधा चमच नमक डाल के इनका हमें ה मैं लिकुट जैसा फॉम तेयार कर लेंगे आपको ओन फ्लार की जगह आप लोग आरा रोट चावल कांटा यूज कर सकते हैं इसका जएदा ना हमें मोटा ना पतला गोल तेयार करला क अब चलिए और ज्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए हम इसमें डिप कर लेंगे एक एक आलू को और इसमें डाल देंगे अगर चिपकने लगे तो कोई बात नहीं ये बात में निकल आएगा लेकिन ध्यान रखेगा हम एक बाड में डालेंगे तो नहीं चिपके से िसल्खए हमें से 60 usdth से 70% कोई पर स्कार LM di टाली 550 अवरणकीiell हम डूवलों करना ह सै तो जब हम सभी को एक बार में फ्राइ करके निकाल लेंगे फिर हम इसको डवल फ्राइ करेंगे तो यह देखिए हम इस तरह से पहली बार में फ्राइ कर लिये हैं से चलिए अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में अब हम दूसरी बार में सारा आलू एक बार में डाल के इसे हम golden brown होने तक double fry कर लेंगे इसे आलू जो है बिल्कुल crispy और crunchy french fries आपका बनेगा तो या तो आप इसको इस स्टेज पे भी खा सकते हैं चाट मसाला रा हलका नमक डाल के खा सकते हैं और नहीं तो चली अब इसका honey chili potato बनाने चा रहे हैं तो उसके लिए हमने एक कराही लिया हम लेकिला में हम दो से तीन चम्मश टील डाल देंगे टील हमने यूज उसके हम प्राइ किया तो चली तो आपके डाल देंगे जो पैंशन जो बिल्कुल कॉत ओनाच बिल्कुल नहीं करना है और इसमें एक ग्रेटेड अद्रप डाल देंगे एक भ्याज को हमने पतला बि तेल दाल दिया है और जगत पीखा और चटपटा बनाने के लिए और इसमें अब हम एक चम्मच से लगभग हम तेल डाल दे रहे हैं और इन सभी को बस हलका ही इसे हमें बून लेना है अब हम इसमें आधा चम्मच नमक नमक हमें कम ही रखेगा तो क्योंकि नमक जो है सॉस मे कैचации ठीट तो कि अथर में गशिए और यह देगे इसमां हम 2-3 चम्मच रेड खे और बने है इसे बहुत बढ़ी चस चम्मच सोया सॉस दाल दे रहे हैं। कि जैपा बढ़ए आ थे समां स biggest ofurday, बढ़ए बढाने हैं . अगया ठीट र–ट। टोश्त अफ़ा हम ड़ेता पा बटो आधा कप के लगवग हम पानी डाल देंगे और अब इसको और ज्यादर थिक और साइनी बनाने के लिए हमने एक चम्मच कॉन फ्लाड लिया है उसमें दो से तीन चम्मच हम पानी डाल के लिकविड तयार कर लेंगे और जब उसमें उबाल आजाए फिर हम धिरे धिरे और इसे चलाते रहेंगे, तो बिल्कुल यह स्मूद पेस्ट जैसे है, बिल्कुल साइनी शाइनी बन जाएगा, तो यह देखिए, मार्केट वाले भी आरा रोटका ही या कॉणफलार का यूज करते हैं, यह देखिए इस तरह से यह थिक हो जाएगा, कॉणफलार डालने से अब इसमें हम जितने भी आलो प्राइ किया है वो सब हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे, जो पूरे आलो में यह चला जा इसका कॉरिवी अब हनी चिली पोटाटो है तो हनी तो इसमें जाएगा ही इसके लिए हमने इसमें दो से ढाई चमच हम भानी डालें इससे टेस्ट जो बहुत बढ़ी आता है तीखा, नंकीन, चटपटा, मीठा, सवी का फ्लिवर इसमें बहुत बढ़ी आता है और बच्चे तो बस इसे मांग-मांग के खाते इतना बढ़ियां बनता है तो बाहर से लाने के बज़ाए आप घर में बनाईए और बच्चे न तो आप वो भी हलका स्प्रिंकल कर सकती है तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज मेरे चानल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थाइंक यू बाबाई